आप जब भी एक Laptop परचेज करते हैं या एक कंप्यूटर परचेज करते हैं और आपको मल्टीमीडिया वर्क करना होता है तो आप कुछ इस तरह का Dual Monitor Setup लगाते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, मैंने अपने Laptop के साथ में एक मॉनिटर और कनेक्ट किया हुआ है, क्योंकि जब मैं रिकॉर्डिंग करता हूँ तो मुझे इसकी ज़रूरत होती है। अब इसका फ़ायदा क्या रहता है, जब आप मॉनिटर के साथ में एक मॉनिटर और कनेक्ट कर लेते हैं तो Dual Monitor Setup कुछ इस तरह से वर्क करता है। जब हम इसे एक्सटेंड कर लेते हैं, आप देख रहे हैं कि मैं इस जो फाइल एक्सप्लोरर है उसको बड़े आराम से ड्रैग करके हम अपने दूसरे मॉनिटर में ले जा पा रहा हूँ। दो फायदे होते हैं, या तो आप इसको डुप्लीकेट कर सकते हैं या फिर आप इसे एक्सटेंड कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें करने का फ़ायदा ये मिलता है कि इस पे जब आप काम कर रहे हैं तो आप यहाँ पे अपने और दूसरे भी काम कर सकते हैं। अब ये मॉनिटर सेटअप कैसे करना है और क्या इसके लिए आपको परचेज करना पड़ेगा एक्स्ट्रा, वो मैं बता देता हूँ। बहुत सरल शब्दों में आपको समझाऊंगा कि एक से ज़्यादा मॉनिटर भी जब आप कनेक्ट करेंगे तब आपको क्या करना है। सो, आपको सबसे पहले ज़रूरत पड़ेगी ये HDMI केबल की, जो आपको यहाँ पे दिख रही है, और HDMI केबल आपको इस HDMI पोर्ट में कनेक्ट करनी है और एक केबल आपको कनेक्ट कर देनी है अपने मॉनिटर के अंदर। अब जिस टाइम आप मॉनिटर से ये केबल कनेक्ट करेंगे, सेम टाइम पे आपका मॉनिटर इस तरह का डिस्प्ले देना शुरू कर देगा, जिसमें Duplicate Display आपके पास आना शुरू हो जाएगा। Duplicate Display का मतलब जब आप एक कंप्यूटर में कुछ काम कर रहे होंगे तो सेम वही डिस्प्ले आपको दूसरे कंप्यूटर में भी दिखाई देगा। तो अब आपको इसे एक्सटेंड करना है। जैसे मैं यहाँ पे करके दिखा रहा हूँ कि मैंने ये फोल्डर लिया और ड्रैग करके मैंने एक फाइल यहाँ पे ओपन कर ली और फिर मैंने दोबारा कुछ और ओपन किया और उसको मैं ड्रैग करके दूसरे फोल्डर के अंदर लेके आया इस तरह से। अब मैं दोनों जगह अलग अलग काम कर पा रहा हूँ। तो इसको करने के लिए आपको एक छोटी सी सेटिंग और करनी है और ये सेटिंग दो तरह से होती है। पहला, आप राइट क्लिक करेंगे डेस्कटॉप पे और यहाँ पे Display Settings पे चले जाएंगे। तो जैसे आप डिस्प्ले सेटिंग पे जाएंगे तो कुछ इस तरह का आपको ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पे आपको आपके दोनों मॉनिटर दिखेंगे। जैसे मैं आइडेंटिफाई पे क्लिक करूंगा तो आप देखो कि यहाँ पे मॉनिटर नंबर वन एंड यहाँ पे मॉनिटर नंबर टू लिखा हुआ आ रहा है। इस पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको डुप्लीकेट डीज डिस्प्ले, यानी आप दोनों डिस्प्ले को डुप्लीकेट करना चाह रहे हो, सेम ही कंटेंट इस पे भी प्ले होगा एंड सेम ही कंटेंट इस पे प्ले होगा। इसके बाद यहाँ पे दूसरा ऑप्शन मिलेगा एक्सटेंड दीज डिस्प्ले, यानी एक्सटेंड का मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक आपका पूरा एक डिस्प्ले बन जाएगा। इसकी एक बड़ी प्यारी सी सेटिंग है, जैसे आप एक्सटेंड करते हो तो अभी देखो क्या हो रहा है कि मैंने यहाँ से लेके दूसरा मॉनिटर मेरा यहाँ पे रखा है, ये वाला मैंने जैसे आइडेंटिफाई किया तो दूसरा मॉनिटर यहाँ पे रखा है और पहला मॉनिटर यहाँ पे रखा है। अगर हम इसे परिवर्तित कर देते हैं इस तरह से और आइडेंटिफाई करते हैं तो अब मॉनिटर नंबर वन ये हो गया एंड टू ये हो गया। अब जो डिस्प्ले हम एक्सटेंड करेंगे वो इस तरह से वर्क नहीं करेगा, अब मॉनिटर वन इसे माना जाएगा और टू इसे माना जाएगा, तो ये दोनों दूसरे तरह से वर्क करना शुरू कर देंगे। मैं आपको वीडियो में दिखा दूंगा कैसे काम करेंगे। तब मैं फाइल को इस तरह से ड्रैग करके नहीं ले जा पाऊंगा, यहां से मुझे ड्रैग करके ले जाना पड़ेगा और फाइल इधर से आएगी। ये जब आप करेंगे जब आपको समझ में आएगा। फिलहाल के लिए हम इसे इस पोजीशन में ही रखेंगे क्योंकि हमारा मॉनिटर नंबर वन ये है।
इसके बाद में एक चीज़ और आपको यहाँ पे नीचे दिखेगी जिसमें आपको ऑप्शन दिखेगा make this display main display. तो जो आपका ये वाला डिस्प्ले है जिस पे आप इस समय सेलेक्ट कर रखा है उसे अगर आप मेन बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। एंड अगर ये आपने सेलेक्ट कर लिया और इसे मेन बनाना चाह रहे हैं तो यहाँ क्लिक कर देना। तो जैसे मैंने टू सेलेक्ट किया तो आप नीचे देख रहे हो यहाँ पे मेन दिस डिस्प्ले लिखा हुआ आ रहा है, पहले से टिक लग रही है, यानी इसका मतलब हमने इस डिस्प्ले को मेन बना लिया है। और जैसे आप यहाँ पे एक्सटेंड का जो ऑप्शन है उसको सेलेक्ट करेंगे तो आप ये वाली जो चीज़ है जो ड्रैग करके मैं ले जा रहा हूँ, बड़ा प्यारा सा ये एक इफेक्ट आ रहा है, ये आप कर पाएंगे। अब इसका एक और बड़ा अच्छा सा एक शॉर्टकट है, आप विंडोज़ बटन के साथ जब पी बटन को प्रेस करेंगे तो यहाँ भी आपको एक ये जो ऑप्शन है डिस्प्ले को एक्सटेंड करने का वो मिल जाएगा। यहाँ पे भी आपको PC ओनली यानी जो मेन आपका कंप्यूटर है उसी का डिस्प्ले दिखेगा जब आप इस पर क्लिक करेंगे। एंड डुप्लीकेट करने पे दोनों डिस्प्ले एक जैसे दिखेंगे। एंड जैसे ही आप एक्सटेंड करेंगे तो आपका एक बड़ा सा एक डिस्प्ले बन जाएगा, चाहे वो दो मॉनिटर हो, चाहे आप HDMI का एक मल्टी कनेक्टर लेके आए उसमें तीन मॉनिटर कनेक्ट कर दें तो आपको तीन मॉनिटर्स दिखने लग जाएंगे। और यहाँ पे ये जो ऑप्शन है सेकंड मॉनिटर ओनली, तो आपके Laptop का जो डिस्प्ले है वो ऑफ हो जाएगा और सेकंड मॉनिटर आपका ऑन हो जाएगा। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो के अंदर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि हम मल्टी मॉनिटर डिस्प्ले सेटिंग या ड्यूअल डिस्प्ले सेटिंग अपने कंप्यूटर या Laptop के साथ कैसे कर सकते हैं।